असलाम अलेकुम दोस्तों आज मैं आप लोग में के साथ शेयर करने जा रहा हूं न्यू जोब्स जो के आई वी हैं जुलाई आठ दो आजार बाइस को पोस्ट हुई है और इनों के जुलास्ट डेट है जुलाई उनतिस दो आजार बाइस ठीक है तो आईए मैं आपकी आपक हुआ हुआ है इंप्लेमेंट ओपर्चुनिटीज आई वी के रहे है के एप्लिकेशन आर इन्वाइल टिड फ्राम एलिजिबल परसन मेल एंड फीमेल यानि दोना प्लेकर सकते हैं फार दे फालूइंग पोस्ट फार रिकुरमेंट रिकुरुटमेंट और मार्कट बेस ब अगरी कल्चर ट्रांस्फोर्मेशन प्लान ठीक हो गया जी तो आए मैं आपको पहली पोस्ट बताता हूं पहली पोस्ट है प्रजेक्ट डाइरेक्टर पोस्ट एक हैस की क्वालिफिकेशन सोला एस एजुकेशन इन बिजिनिस एड्मिनिस्टरेशन में होने चाहिए या मे मेरेजमेंट या फिर डेवलापमेंट स्टुडीज या फिर मेकेनिकल इंजीनियर एगरिकल्चर इंजीनियर पॉब्लिक पोलिशी एकोनोमिक्स फ्राम हायर एजुकेशन कमिशन एची सी ठीक हो गया उसके लिए एक्सपिरेंस होना चाहिए 15 एयर्स प्रिक्टिकल सुपरवाइजिंग दी मेगा डेवलापमेंट प्रोजेक्ट ठीक होगे एज होने चाहिए 60 एयर्स नेक्स्ट पोस्ट है चीफ मार्केटिंग एंड बिजनिस डेवलापमेंट ओफिसर पोस्ट है एक ही इसकी क्वालिफिकेशन होने चाहिए 16 एर्स एजुकेशन इन एगर डिजाइनिंग एंड इंप्लेमेंटेशन आफ बिजनिस डेवलापमेंट स्ट्रेजी इसकी भी 60 एर्स नेक्स्ट पोस्ट में आपको बताता चालूं चीफ इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी ओफिसर इसकी एक ही पोस्ट है इसके लिक्वालिफिकेशन भी 16 एर्स कंटेशन बेस्ट ओन ई और पी यानि के टेक्नोलोजी इसमाना चाहिए परफॉर्मेंस विल पी किमें टू टू टी कंडिडेट्स हूँ है एक्सपरेंस इन मल्टी नेशनल फ्रम्स के साथ जो काम के अगोशन ने यानि के दी जाएगी एहमित दी जाएगी एज 60 एर्स यह का मची होने चाहिए मास सफ़्टवेर एंजीनियर एक्सपरेंस 10 एं एं एर्स प्रिक्रिकल आइटी एक्सपेरेंस होना चाहिए और फाइब यह जी एन आसी टी ईर पी बिजनेस एन लाइससेस भी होना चाहिए एज वनी चाहिए 45 यह एस तेंट टेक्निकल आफिसर एलेक एक्सपिरेंस दस साल होना चाहिए और एज अप्टू 50 एर्स नेक्स्ट पोस्ट नमारी जी अस्सेस्टन टेक्निकल आफिसर मेकेनिकल की इसकी बेखी पोस्ट है इसकी पोस्ट है ड्राइवर की क्वालिफिकेशन होना चाहिए डिप्लोमाइन एसोशेट इंजिनियर डी एबी इन मेकेनिकल ट्रेड में जी एक्सपिरेंस दस साल का होना चाहिए इन फेबिरिकेशन मेंटिनेंस एंड इंस्टालेशन एडेक्शन प्रिफराइबली इन ग्र डाराफ वैलिड एल्टी वी लाइसन्स होना चाहिए जी प्रिफर विल बी गिवन प्रिफरेंस विल बी गिवन टू दी लोकल रेजिस्टेंट्स यानि के पंजब के जो जहां पे यह पोस्ट होगी वहीं को तरजी दी जाएगी एज होने चाहिए 40 अब इस कप्ला कैसे कर यहां पर आप जाएंगे तो आपको एप्लिकेशन फोर्म मिलेगा कह रहा है कि एडरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन पंजाब सीड कार्पूरेशन लाहूर किलिरली इंडिकेटिंग दी पोस्ट अप्लाइड वार यानि जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाइए किया वहां पर किलिरली मेंशन करना है और कह रहा है कि अलोंग विद क्रिकुरलम वाइटा सीवी कि एक सीवी अपने उसके साथ लगाने और थिरी पासपोर्ट साइज भी लगाने हैं और कह रहा है कि अटेस्टिट कोपीज आफ आल रिलेमेंट डॉकुमेंट से नाइसी सर्टिफिके डिग्रीज मस्ट रीच जुलाई उननतीस दोजार बाइस यानि नो कि जो लास्ट डेट हो उननतीस जुलाई नतीस दोजार बाइस तो तब तक आपके जो काख़जात हैं वह विद अटेस्टिड पहुंच जाने चाहिए अगला कह रहा है कि जी टे कंडिडर्स केन आलसो प्लाई एट www.jobs.punjab.joe.pk के रहा है कि आप इस वेबसाट पर पी जाकर अपलाई कर सकते हैं ओनलाइन अपलाई ठीक है और के रहा है कि हावेवर हार्ड को प्याफ एप्लिकेशन फॉर्म अलोंग विद कप्लीट अटेस्टिड रिलेमेंट डॉकुमेंट्स इस मेंड डेटोरी टू सब्मेट टू दिस डिपार्डमेंट जैसे अपने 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 हड को पी जुकावजात होंगे वो आपने जरूर सब्मेट करवाने हैं ठीक हो गया और वो भी प्रिस्क्राइबड डेट के अंदर ही कह रहा है कि आगे लेट एन इनकंप्लेट आपके रहा है जनल टर्म्स एंड कंडिशन या आपको बता रिलेक्स सेक्शन इन अपर एज लेमेट इस नाट एड्मीजब नहीं होगी दि कॉंट्रेक्ट अपन्मेंट्स आर टेंपोरेरी इन नेचर नॉन ट्रांसफरेबल जोब्स पोस्ट स्पेसिफिक नॉन रिस्पो इन पुरी क梵िम्म itt यानि पूरी को पूरी नेचर पूरी hon जाएंगे इस ब्बाकिश मैंतरु के लिए लग मजदें नमारे बीडियों को Sakま , आपको यूट्यों पैकर बेल बनेना शक्राण को प्रेस करें शुक्राज और साथी बेल आकर प्रेस करें शुक